C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा बारह के लिए हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो।
पाठ कवि उमा शंकर जोशी, पृष्ठ संख्या बासठ से छियासठ तक।
दस।
पृष्ठ संख्या बासठ, कवि परिचय।
उमा शंकर जोशी। जन्म सन 1911 गुजरात में। प्रमुख रचनाएँ विश्व शांति गंगोत्री, निशीथ, प्राचीना, आतिथ्य, वसंत वर्षा, महाप्रस्थान, अभिज्ञा, जो एकांकी हैं। सापना भारा, शहीद, जो कहानियाँ हैं। श्रावणी मेड़ों, विसामो, जो उपन्यास हैं। पारकांजड़िया, जो निबंध है। गोष्ठी, उघाड़ी बारी, क्लांत कवि, महारा सोनेट, स्वप्न प्रयाण, इनके संपादन है। सन 1947 से संस्कृति पत्रिका का संपादन। निधन, सन 1988 तंग आ गया हूँ बड़ों की अल्पता से। जी रहा हूँ देखकर छोटों की बड़ाई। बीसवीं सदी की गुजराती कविता और साहित्य को नई भंगिमा और नया स्वर देने वाले उमा शंकर जोशी का साहित्यिक अवदान पूरे भारतीय साहित्य के लिए भी महत्वपूर्ण है। उनको परंपरा का गहरा ज्ञान था। कालिदास के अभिज्ञान शाकुंतलम और भवभूति के उत्तर रामचरित का उन्होंने गुजराती में अनुवाद किया। ऐसे अनुवाद गुजराती साहित्य की अभिव्यक्ति क्षमता को बढ़ाने वाले थे। बतौर कवि उमाशंकर जी ने गुजराती कविता को प्रकृति से जोड़ा, आम ज़िंदगी के अनुभव से परिचित कराया और नई शैली दी। जीवन के सामान्य प्रसंगों पर सामान्य बोलचाल की भाषा में कविता लिखने वाले भारतीय आधुनिकतावादियों में अन्यतम हैं जोशी जी। कविता के साथ-साथ साहित्य की दूसरी विधाओं में भी उनका योगदान बहुमूल्य है, खासकर साहित्य की आलोचना में। निबंधकार के रूप में गुजराती साहित्य में बेजोड़ माने जाते हैं। उमा शंकर जोशी उन साहित्यिक व्यक्तित्व में हैं जिनका भारत की आज़ादी की लड़ाई से रिश्ता रहा।
आज़ादी की लड़ाई के दौरान वे जेल भी गए। पृष्ठ संख्या तिरसठ, कविता परिचय।
यहाँ प्रस्तुत कविता छोटा मेरा खेत, खेती के रूपक में कवि कर्म के हर चरण को बांधने की कोशिश के रूप में पढ़ी जा सकती है।
कागज़ का पन्ना, जिस पर रचना शब्दबद्ध होती है, कवि को एक चौकोर खेत की तरह लगता है। इस खेत में किसी अंधड़, जिसका आशय भावनात्मक आंधी से होगा, के प्रभाव से किसी क्षण एक बीज बोया जाता है। यह बीज रचना, विचार और अभिव्यक्ति का हो सकता है। यह मूल रूप कल्पना का सहारा लेकर विकसित होता है और इस प्रक्रिया में स्वयं विगलित हो जाता है। उससे शब्दों के अंकुर निकलते हैं और अंततः कृति एक पूर्ण स्वरूप ग्रहण करती है, जो कृषि कर्म के लिहाज से पुष्पित पल्लवित होने की स्थिति है। साहित्यिक कृति से जो अलौकिक रसधारा फूटती है, साहित्यिक कृति से जो अलौकिक रसधारा फूटती है, वह क्षण में होने वाली रोपाई का ही परिणाम है। पर यह रसधारा अनंत काल तक चलने वाली कटाई से भी कम नहीं होती है, यानी उत्तम साहित्य काल जयी होता है और असंख्य पाठकों द्वारा असंख्य बार पढ़ा जाता है। खेत में पैदा होने वाला अन्न कुछ समय के बाद समाप्त हो जाता है, किंतु साहित्य का रस कभी चुकता नहीं। बगुलों के पंख कविता एक सुंदर दृश्य की कविता है। सौंदर्य का अपेक्षित प्रभाव उत्पन्न करने के लिए कवियों ने कई युक्तियाँ अपनाई हैं, जिसमें से सबसे प्रचलित युक्ति है सौंदर्य के ब्यौरों के चित्रात्मक वर्णन के साथ अपने मन पर पड़ने वाले उसके प्रभाव का वर्णन। वस्तुगत और आत्मगत के संयोग की यह युक्ति पाठक को उस मूल सौंदर्य के काफ़ी निकट ले जाती है। जोशी जी की इस कविता में ऐसा ही है। कवि काले बादलों से भरे आकाश में पंक्ति बनाकर उड़ते सफ़ेद बगलों को देखता है। वे कजरारे बादलों के ऊपर तैरती साँझ की श्वेत काया के समान प्रतीत होते हैं। यह दृश्य इतना नयनाभिराम है कि कवि और सब कुछ भूलकर उसी में अटका सा रह जाता है। वह इस माया से अपने को बचाने की गुहार लगाता है। क्या यह सौंदर्य से बांधने और बिधने की चरम स्थिति को व्यक्त करने का एक तरीका है? प्रस्तुत दोनों कविताओं का गुजराती से हिंदी रूपांतरण रघुवीर चौधरी और भोला भाई पटेल ने किया है।
पृष्ठ संख्या चौंसठ।
छोटा मेरा खेत। छोटा मेरा खेत चौकोना, कागज़ का एक पन्ना। कोई अंधड़ कहीं से आया, क्षण का बीज वहाँ बोया गया। कल्पना के रसायनों को पी, बीज गल गया निःशेष। शब्द के अंकुर फूटे, पल्लव पुष्पों से नमित हुआ विशेष।
झूमने लगे फल, रस अलौकिक, अमृत धाराएँ फूटती, रोपाई क्षण की, कटाई अनंतता की। लुटते रहने से जरा भी नहीं कम होती। रस का अक्षय पात्र सदा का, छोटा मेरा खेत चौकोना।
पृष्ठ संख्या पैंसठ।
बगुलों के पंख, नभ में पाती बंधे बगुलों के पंख, चुराए लिए जाती वे मेरी आँखें। कजरारे बादलों की छाई नभ छाया, तैरती साँझ की सतेज श्वेत काया। हौले हौले जाती मुझे बाँध निज माया से, उसे कोई तनिक रोक रखो, वो तो चुराए लिए जाती मेरी आँखें। नभ में पाती बंधी बगुलों की पाखें।
पृष्ठ संख्या छियासठ।
अभ्यास, कविता के साथ। प्रश्न एक, छोटे चौकोने खेत को कागज़ का पन्ना कहने में क्या अर्थ निहित है? प्रश्न दो, रचना के संदर्भ में अंधड़ और बीज क्या है? प्रश्न तीन, रस का अक्षय पात्र से कवि ने रचना कर्म की किन विशेषताओं की ओर इंगित किया है? प्रश्न चार, व्याख्या करें। पहला, शब्द के अंकुर फूटे, पल्लव पुष्पों से नमित हुआ विशेष। दूसरा, रोपाई क्षण की, कटाई अनंतता की, लुटते रहने से जरा भी नहीं कम होती। कविता के आसपास। पहला, शब्दों के माध्यम से जब कवि दृश्यों, चित्रों, ध्वनि योजना अथवा रूप रस गंध को हमारे ऐन्द्रिक अनुभवों में साकार कर देता है तो बिंब का निर्माण होता है। इस आधार पर प्रस्तुत कविता से बिंब की खोज करें। दूसरा, जहाँ उपमेय में उपमान का आरोप हो, रूपक कहलाता है। इस कविता में से रूपक का चुनाव करें। कला की बात। बगुलों के पंख कविता को पढ़ने पर आपके मन में कैसे चित्र उभरते हैं? उनकी किसी भी अन्य कला माध्यम में अभिव्यक्ति करें।
इसी के साथ आरोह भाग दो का
पाठ कवि उमा शंकर जोशी।
यहाँ समाप्त हुआ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.